हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल CreativeVinni में। हम आज यहाँ सलवार की stitching करेंगे। अगर आपने ये salwar cutting का वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इसका कटिंग का पूरा वीडियो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने ये सलवार के दोनों भागों को अलग-अलग कर लिया है। अब हमारे जो कॉर्नर से हमने जो चार पार्ट अलग किए थे उसे हम इसमें अटैच करेंगे। तो यहाँ कमर से सीधा जो सीधा भाग है उसे हम इसमें अटैच करेंगे। यहाँ दोनों साइड में हमारे सलवार के दोनों साइड में ऐसे इनको अटैच करेंगे। चार भाग है हमारे, तो दो सलवार के एक पैर में और दूसरे सलवार के दूसरे पैर में अटैच करना है। यहाँ दोनों साइड हम एक एक अटैच कर देंगे इस तरह से। यह हमें दोनों भाग सलवार के दोनों भाग में अटैच करना है। तो चलिए पहले मैं आपको यहाँ मशीन पर लगाकर बताती हूँ कि हमें इसे कैसे अटैच करना है। हम अपने सलवार के भाग को ऐसा सीधा रख लेंगे और यहाँ हम ध्यान रखेंगे कि जो हमारा हमने आठ इंच में जो तिरछा निशान लगाया उसे हमें अटैच नहीं करना है। यहाँ हम सीधे भाग को अटैच करेंगे सीधे भाग में। इस तरह से हम इसे अटैच कर लेंगे। देखिए हमने यहाँ एक कॉर्नर पर इसे अटैच कर लिया। ऐसे ही हमें दोनों सलवार के दोनों कोनों पर अटैच कर लेंगे। इससे हमारे सलवार में घेर बढ़ेगा। ऐसे ही हम दूसरी साइड में भी, सलवार की दूसरी साइड में भी इसे अटैच कर लेंगे। इससे हमके हमारे दो मीटर कपड़े में ही सलवार काफ़ी घेरदार बनेगी और इसे सेमी पटियाला जैसा लुक आएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी करें। देखिए यहाँ हमने दोनों पार्ट में इसे अटैच कर लिया है। दोनों सलवार के दोनों भाग में हमें इसे अटैच कर लिया है। इसके बाद हम दोनों सलवार के जो दोनों भाग हैं उनको जोड़ेंगे आपस में। तो जो हमने यहाँ जोड़ लगाया है वहीं हमने जो आठ इंच की सिलाई दी थी उन्हीं दोनों पार्ट को जोड़ना है। देखिए एक साइड ये वाला भाग और दूसरी सलवार का यही भाग हम आपस में जोड़ देंगे। इस तरह से हम इसमें सिलाई लगाना। तो चलिए पहले हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई लगाने से पहले इसके साथ ही हम इसमें बेल्ट को भी जोड़ेंगे। पहले इन सलवार के दोनों पार्ट को हम एक कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो जो हमने ये पार्ट जोड़े हुए हैं उनको बेल्ट के ऐसे सेंटर में रखकर छोटी-छोटी प्लेट्स लगा देंगे। ये इस तरह से हम इसमें प्लेट्स लगाएंगे। सलवार में पूरा जितना भी हमारा कपड़ा है उसको हम बेल्ट में पूरी प्लेट्स लगा देंगे। दोनों साइड हमें इसी तरह से लगाना है। अब मैंने यहाँ सलवार में बेल्ट अटैच करने से पहले यहाँ पर नाड़ी के लिए फोल्ड कर कर नेफा बना लिया है। अब हम यहाँ बेल्ट के सेंटर में निशान लगाएंगे। हमें बेल्ट को आधा कर कर सेंटर में उसके निशान लगा लेना है और जहाँ से हमने सेंटर में से सलवार के दोनों पार्ट को अटैच किया है उसे बेल्ट के सेंटर पर रखेंगे। तो हमारे दो भाग हैं, एक इस तरह सेंटर में रखकर हम बेल्ट के दोनों साइड दोनों सलवार भागों को अटैच करेंगे। सबसे पहले हमें बेल्ट को सीधा रख लेना है और जो सलवार का पार्ट है वो हम उल्टा रहेंगे, जैसे सलवार का सीधा भाग और हमारी बेल्ट का सीधा भाग दोनों आपस में मिलने चाहिए। इस तरह से हम इनको रख लेंगे। और फिर इसमें हम छोटी-छोटी प्लेट्स देते हुए सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हमें प्लेट्स देनी है। सलवार में प्लेट्स देते समय ध्यान रहे कि अगर आप एक प्लेट को आपकी तरफ फोल्ड कर कर दे रहे हैं तो दूसरी को उसके अपोजिट साइड प्लेट रखें। जैसे एक का अगर फेस आपकी साइड है तो दूसरी अगर दूसरे आधे भाग में हम प्लेट्स को उल्टी साइड में रखेंगे। ये इस तरह से जैसे मैंने यहाँ पर सिलाई में आपको बता रही हूँ वैसे ही आपको प्लेट्स रखते हुए सिलाई लगानी है। मैंने सलवार के एक भाग में प्लेट्स को अपनी साइड रखा है और सलवार के आधे भाग को हम उसकी अपोजिट साइड रखेंगे। इसी तरह से हम सलवार में प्लेट्स देते हुए इसे तैयार कर लेंगे। यहाँ मेरा बेल्ट पूरा अटैच हो चुका है। इसके बाद हम सलवार के दोनों कॉर्नर को आपस में अटैच कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ कंप्लीट कर ली है और दोनों कॉर्नर नीचे हम इसकी सिलाई लगा लेंगे दोनों पार्ट को जोड़ते हुए।
I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.